शमूएल का दूसरा ग्रंथ, अध्याय पाँच। दाऊद इज़राइल का राजा। दाऊद का अभिषेक। इज़राइल के सभी वंशों ने हेब्रोन में दाऊद के पास आकर कहा, देखिए, हम आपके रक्त संबंधी हैं। जब साउल हम पर राज्य करते थे, तब पहले भी आप ही इज़राइलियों को युद्ध के लिए ले जाते और वापस लाते थे। प्रभु ने आपसे कहा है, तुम ही मेरी प्रजा इज़राइल के चरवाहा, इज़राइल के शासक बन जाओगे। इज़राइल के सभी नेता हेब्रोन में राजा के पास आए और दाऊद ने हेब्रोन में प्रभु के सामने उनके साथ समझौता कर लिया। उन्होंने दाऊद का इज़राइल के राजा के रूप में अभिषेक किया। जब दाऊद राजा बना तो उसकी उम्र तीस वर्ष की थी और वह चालीस वर्ष तक राज्य करता रहा। उसने हेब्रोन में साढ़े सात वर्ष तक यूदा पर राज्य किया और यरूशलेम में तैंतीस वर्ष तक समस्त इज़राइल और यूदा पर राज्य किया। यरूशलेम पर दाऊद का अधिकार। राजा ने अपने सैनिकों के साथ यरूशलेम जाकर यबूसियों पर, जो वहां के निवासी थे, आक्रमण किया। उन्होंने दाऊद से कहा, तुम यहाँ प्रवेश नहीं करोगे, अंधे और लंगड़े तुमको भगा देंगे। कहने का अभिप्राय यही था कि दाऊद यहाँ कभी प्रवेश नहीं कर सकेगा। किंतु दाऊद ने सिय्योन के किले पर अधिकार कर लिया और उसका नाम दाऊद नगर रखा। उस दिन दाऊद ने कहा, जो यबूसियों को पराजित करना चाहता है उसे पानी की सुरंग से प्रवेश करना होगा। दाऊद उन लंगड़ों और अंधों से घृणा करता है, इसलिए लोग कहते हैं अंधे और लंगड़े मंदिर में नहीं आ सकते। दाऊद नगर का निर्माण। दाऊद उस गढ़ में रहने लगा और उसने उसका नाम दाऊद नगर रखा। दाऊद ने मिल्लो से लेकर गढ़ के चारों ओर नगर बनवाया। दाऊद की शक्ति निरंतर बढ़ती गई, क्योंकि प्रभु विश्वमंडल का ईश्वर उसका साथ देता रहा। तीरुस के राजा हिराम ने देवदार की लकड़ी, बढ़ाइयों और शिल्पकारों के साथ दाऊद के पास दूत भेजे और उन्होंने दाऊद के लिए महल बनाया। अब दाऊद जान गया कि प्रभु ने उसे इज़राइल का राजा बना दिया है और अपनी प्रजा इज़राइल के कारण उसका राज्य महान बना दिया।
यरूशलेम में उत्पन्न दाऊद के पुत्र। हेब्रोन से आने के बाद दाऊद ने यरूशलेम में अन्य उपपत्नियां पत्नियां रख ली और उसके और पुत्र पुत्रियां उत्पन्न हुए। यरूशलेम में उत्पन्न उसके पुत्रों के नाम ये हैं: शमुआ, शोबाब, नातान, सुलेमान, यभार, यलीशुआ, नेफेग, यफिया, एलिशमा, एलियादा और एलीफेलेट। फिलिस्तियों पर दाऊद की विजय। जब फिलिस्तियों ने सुना कि दाऊद का इजरायलियों के राजा के रूप में अभिषेक हुआ है, तो वे सभी दाऊद की खोज में निकले। यह सुनकर दाऊद ने किले में आश्रय लिया। फिलिस्ती आए और रफाइम के मैदान में फैल गए। तब दाऊद ने प्रभु से पूछा, क्या मैं फिलिस्तियों पर आक्रमण करूं? क्या तू उन्हें मेरे हाथ दे देगा? प्रभु ने दाऊद को उत्तर दिया, हाँ, आक्रमण करो, मैं फिलिस्तियों को अवश्य तुम्हारे हाथ दे दूंगा। दाऊद ने उन्हें बाल परासीम जाकर पराजित किया। उस समय उसने कहा, प्रभु ने मेरे सामने मेरे शत्रुओं की पंक्ति इस प्रकार तोड़ डाली है जैसे पानी बांध को तोड़ डालता है। इसलिए उस स्थान का नाम बाल परासीम पड़ गया। फिलिस्तियों ने वहां अपने देव मूर्तियां छोड़ दी। दाऊद और उसके आदमी उन्हें वहां से ले गए। फिलिस्ती फिर आए और रफाइम के मैदान में फैल गए। दाऊद को प्रभु से पूछने पर उत्तर मिला, उन पर सीधे आक्रमण मत करो, बल्कि चक्कर काटकर उनके पीछे पहुंचो और मोखा वृक्षों की ओर से चढ़ाई करो। जैसे तुम मोखा वृक्षों के शिखरों में चलने की आवाज़ सुनोगे तो आक्रमण करोगे, क्योंकि तब फिलिस्तियों की सेना को पराजित करने के लिए प्रभु तुम्हारे आगे आगे जा रहा होगा। दाऊद ने प्रभु की आज्ञा का पालन किया और फिलिस्तियों को गेबा से लेकर गेजेर तक मार भगाया। यरूशलेम में विधान की मंजूसा, अध्याय छः। दाऊद ने इज़राइल के तीस हजार चुने हुए पुरुषों को एकत्रित किया। इसके बाद वह अपने सब लोगों के साथ यूदा प्रदेश के बाला गया, जिससे वह वहां से ईश्वर की मंजूसा ले आए। वह केरूबों पर विराजमान विश्वमंडल के प्रभु के नाम से पुकारी जाती है। ईश्वर की मंजूसा एक नई गाड़ी पर रखी गई और टीले पर स्थित अबीनादाब के घर से ले जाई गई। अबीनादाब के पुत्र उज़ा और अहियो उस नई गाड़ी को हाँक रहे थे। वे टीले पर स्थित अबीनादाब के घर से ईश्वर की मंजूसा ले जा रहे थे। अहियो मंजूसा के आगे आगे चल रहा था। दाऊद और सभी इजरायली प्रभु के सामने नृत्य करते, गाते और सारंगी, डफ, डमरू, झांक आदि बजाते हुए चल रहे थे।
जब वे नाकोन के खलिहान के पास आए, तब उज़ा ने हाथ उठाकर ईश्वर की मंजूसा को संभाला, क्योंकि बैलों को ठोकर लग गई थी। प्रभु का कोप उज़ा पर भड़क उठा और उसने वहीं उज़ा को इस भूल के कारण उसे मारा। ईश्वर की मंजूसा के पास ही उसकी मृत्यु हो गई। दाऊद बहुत घबरा गया, क्योंकि प्रभु का क्रोध उज़ा पर भड़क उठा। उस स्थान का नाम पेरेस उज़ा पड़ गया, जो आज तक प्रचलित है। उस दिन यह सोचकर दाऊद प्रभु से डर गया कि प्रभु की मंजूसा मेरे पास कैसे आ सकती है। इसलिए दाऊद प्रभु की मंजूसा अपने यहाँ दाऊद नगर नहीं लाया, बल्कि दाऊद उसे गतवासी ओबेद एदोम के यहाँ ले गया। प्रभु की मंजूसा तीन महीने तक गत के ओबेद एदोम में यहाँ रही। प्रभु ने ओबेद एदोम और उसके सारे परिवार को आशीर्वाद दिया। राजा दाऊद को खबर मिली कि प्रभु ने ईश्वर की मंजूसा के कारण ओबेद एदोम के घर वालों और उसकी संपत्ति को आशीर्वाद दिया है। इसलिए दाऊद गया और ईश्वर की मंजूसा ओबेद एदोम के घर से बड़े आनंद के साथ दाऊद नगर ले आया। जब ईश्वर के मंजूसा ढोने वाले छह कदम आगे बढ़े थे तो दाऊद ने एक बैल और एक मोटी बछड़े की बलि चढ़ाई। वह छलटी का अधोवस्त्र पहने प्रभु के सामने उल्लास के साथ नाच रहा था। इस प्रकार दाऊद और सब इजरायली जयकार करते और तुरही बजाते हुए प्रभु की मंजूसा ले आए। जब प्रभु की मंजूसा दाऊद नगर में प्रवेश कर रही थी तो साउल की पुत्री मिकल ने खिड़की से देखा। उसने राजा दाऊद को प्रभु के सामने नाचते कूदते देखकर मन ही मन दाऊद का तिरस्कार किया। उन्होंने मंजूसा को लेकर उस तंबू के माध्यम में रख दिया, जिसे दाऊद ने उसके लिए खड़ा किया था। इसके बाद दाऊद ने प्रभु को होम और शांति के बलिदान चढ़ाए। होम और शांति के बलिदान चढ़ाने के बाद दाऊद ने विश्वमंडल के प्रभु के नाम पर लोगों को आशीर्वाद दिया। अंत में उसने समस्त प्रजा, सभी एकत्रित इजरायली पुरुषों और स्त्रियों को एक एक रोटी, भुने हुए मांस और एक एक टुकड़ा और किशमिश की एक एक टिक्कियाँ दी। इसके बाद सब लोग अपने अपने घर गए। जब दाऊद अपने परिवार को आशीर्वाद देने अपने घर आया तो साउल की पुत्री मिकल दाऊद से मिलने आई और बोली, आज इज़राइल के राजा ने कितना यश कमाया कि अपने सेवकों की दासियों के सामने निकम्मों की तरह नंगे बदन नाचते रहे। दाऊद ने मिकल से कहा, प्रभु ने तुम्हारे पिता और तुम्हारे सारे घराने की अपेक्षा मुझे चुना है और मुझे प्रभु की प्रजा इज़राइल का शासक बनाया है। मैं उसी प्रभु के सामने नाचता रहा और नाचूँगा। मैं इससे अधिक अशोभनीय आचरण करूँगा और अपनी दृष्टि में अपने को और नीचा दिखाऊँगा, किंतु जिन दासियों की तुम चर्चा करती हो वे मेरा सम्मान करेंगी। साउल की पुत्री मिकल मृत्यु तक बांझ रही।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय एक सौ तैंतीस। ओह, भाइयों का एक साथ रहना कितना भला है, कितना सुखद। यह सिर पर सुगंधित तेल जैसा है जो दाढ़ी पर, हारून की दाढ़ी पर उतरता है, जो उसके कुर्ते की गर्दानी तक उतरता है। यह हेरमोन पर्वत की ओस जैसा है जो सिय्योन के पर्वतों पर उतरती है। प्रभु वहाँ अपना आशीर्वाद प्रदान करता है, सदा सर्वदा बना रहने वाला जीवन। स्तोत्र ग्रंथ अध्याय एक सौ चौंतीस। प्रभु के सब सेवकों जो रात के समय मंदिर में नियुक्त हो, प्रभु को धन्य कहो। वेदी की ओर हाथ उठाकर प्रभु को धन्य कहो। सिय्योन से वह प्रभु तुमको आशीर्वाद प्रदान करे, जिसने आकाश और पृथ्वी को बनाया है। संत मार्कुस का सुसमाचार अध्याय बारह। सबसे बड़ी आज्ञा। तब एक शास्त्री ईसा के पास आया। उसने यह विवाद सुना था और यह देखकर कि ईसा ने सदुकियों को ठीक उत्तर दिया था, उनसे पूछा, सबसे पहली आज्ञा कौन सी है? ईसा ने उत्तर दिया, पहली आज्ञा यह है, इस्राएल सुनो, हमारा प्रभु ईश्वर एकमात्र प्रभु है। अपने प्रभु ईश्वर को अपने सारे हृदय, अपनी सारी आत्मा, अपनी सारी बुद्धि और सारी शक्ति से प्यार करो। दूसरी आज्ञा यह है, अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। इनसे बड़ी कोई आज्ञा नहीं। शास्त्री ने उनसे कहा, ठीक है गुरुवर, आपने सच कहा है, एक ही ईश्वर है, उसके सिवा और कोई नहीं है। उसे अपने सारे हृदय, अपनी सारी बुद्धि और अपने सारी शक्ति से प्यार करना और अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करना, यह हर प्रकार के होम और बलिदान से बढ़कर है। ईसा ने उसका विवेकपूर्ण उत्तर सुनकर उससे कहा, तुम ईश्वर के राज्य से दूर नहीं हो। इसके बाद किसी को ईसा से और प्रश्न करने का साहस नहीं हुआ।
मसीह दाऊद का पुत्र। ईसा ने मंदिर में शिक्षा देते समय यह प्रश्न उठाया, शास्त्री लोग कैसे कह सकते हैं कि मसीह दाऊद के पुत्र हैं? दाऊद ने स्वयं पवित्र आत्मा की प्रेरणा से कहा, प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा, तुम तब तक मेरे दाहिने बैठे रहो जब तक मैं तुम्हारे शत्रुओं को तुम्हारे पैरों तले ना डाल दूं। दाऊद स्वयं उन्हें प्रभु कहते हैं, तो वह उनके पुत्र कैसे हो सकते हैं? एक विशाल जनसमूह बड़ी रुचि से ईसा की बातें सुन रहा था। शास्त्रियों का पाखंड। ईसा ने शिक्षा देते समय कहा, शास्त्रियों से सावधान रहो। लंबे लबादे पहनकर टहलने जाना, बाजारों में प्रणाम प्रणाम सुनना, सभागृहों में प्रथम आसनों पर और भोजों में प्रथम स्थानों पर विराजमान होना, यह सब उन्हें बहुत पसंद है। वे विधवाओं की संपत्ति चाटकर जाते और दिखावे के लिए लंबी लंबी प्रार्थनाएं करते हैं। उन लोगों को बड़ी कठोर दंडाज्ञा मिलेगी। विधवा का पैसा। ईसा खजाने के सामने बैठकर लोगों को उसमें सिक्के डालते हुए देख रहे थे। बहुत से धनी बहुत दे रहे थे। एक कंगाल विधवा आई और उसने दो अधेले अर्थात एक पैसा डाल दिया। इस पर ईसा ने अपने शिष्यों को बुलाकर कहा, मैं तुमसे यह कहता हूँ, खजाने में पैसे डालने वालों में से इस विधवा ने सबसे अधिक डाला है, क्योंकि सबने अपनी समृद्धि से कुछ डाला, परंतु इसने तंगी में रहते हुए भी जीविका के लिए अपने पास जो कुछ था वह सब दे डाला।